देश में दो हज़ार बाईस के अंत तक अस्सी करोड़ लोगों को VACCINE लगाने के लिए एक दशमलव तीन से एक दशमलव चार लाख टीकाकरण सेंटर की जरूरत होगी। टीका लगाने के लिए एक लाख हेल्थ केयर स्टाफ और उनकी मदद के लिए दो लाख अतिरिक्त स्टाफ की जरूरत होगी। बताया जा रहा है कि VACCINE की एक खुराक पर प्रशासनिक लागत सौ से डेढ़ सौ रुपये तक आएगी, जबकि VACCINE की कीमत, उसकी ढुलाई और रखरखाव पर आने वाले खर्च शामिल नहीं है। VACCINE को लेकर भारत की तैयारी और जरूरत को लेकर FICCI and E and Y की रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आई है। सरकार ने अगले साल अगस्त तक तीस करोड़ लोगों को VACCINE लगाने का लक्ष्य रखा है। साल दो हज़ार बाईस के अंत तक देश के अस्सी करोड़ लोगों को VACCINE लगाने का टारगेट है। रिपोर्ट में कहा गया है कि टीकाकरण अभियान को निजी क्षेत्र के सहयोग से आसान बनाया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में चालीस से पैंतालीस लाख सक्रिय स्वास्थ्य कर्मी हैं। वहीं सामुदायिक स्तर पर काम करने वाले स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या बीस से तीस लाख है। रिपोर्ट में कहा गया है कि टीकाकरण के लक्ष्य को हासिल करने के लिए निश्चित संख्या में स्वास्थ्य कर्मियों को प्रशिक्षण भी देना होगा। सरकारी अस्पतालों में कोरोना सेंटर और VACCINE सेंटर को अलग-अलग रखना होगा। इसके लिए सरकारी अस्पतालों और सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में अलग से VACCINE सेंटर खोलने की जरूरत होगी। हालांकि VACCINE लगाने के काम में नर्स और फिजिशियन की मदद के लिए अलग से स्वास्थ्य कर्मियों की जरूरत होगी। देश में पच्चीस से तीस हजार सरकारी अस्पताल हैं। वहीं सत्तर फीसदी निजी हेल्थ केयर सेंटर VACCINE लगाने में अपने स्टाफ की सेवा देने के पक्ष में है। कुछ राज्यों में सरकारी स्वास्थ्य केंद्र की संख्या कम होने से उन राज्यों में प्रशिक्षित स्वास्थ्य कर्मियों की जरूरत पड़ेगी। ऐसे राज्यों में बंगाल, bihar, मध्य प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश और असम जैसे राज्य शामिल हैं।